Hey guys, hello and welcome to our YouTube channel I T brains. So guys, आज के वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं जो बनारस लोकोमोटिव वर्कशॉप से जो वैकेंसी आउट किया गया है अप्रेंटिसशिप I T I candidates और नॉन I T I candidates के लिए, उस हम लोग कट ऑफ देखने वाले हैं कि जो लास्ट ईयर जो सिलेक्शन हुआ था वो कितना पे हुआ था, ताकि आप लोग को एक अंदाज़ा लग जाएगा कि आप लोग का अगर उतना मेरिट बन रहा है तो आप जो है फॉर्म ईजिली अप्लाई कीजिए और आपका सिलेक्शन भी हो जाएगा। हालाँकि अगर कट ऑफ से कम भी रहता है तो भी आपको अप्लाई करना चाहिए, क्योंकि अपॉर्चुनिटीज़ जो है अभी फ़िलहाल के लिए जो है बहुत लिमिटेड आ रही हैं, क्योंकि जो ऑलमोस्ट अप्रेंटिसशिप जो जो रेलवे की है वो उसका जो है फॉर्म्स फिलअप हो चुके हैं और अभी जो है ज्वाइनिंग या डी बी का काम चल रहा है। और वैसे में अभी एक दो जो है अभी अप्रेंटिसशिप आया हुआ है रेलवे से, जैसे कि बी एल डब्ल्यू जो कि बनारस लोकोमोटिव वर्कशॉप से आया हुआ है और दूसरा जो है आपका जो पटियाला वर्कशॉप है लोकोमोटिव वर्कशॉप वहाँ से आया है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे ये वीडियो जो है ये फॉर्म भरने का वीडियो है। फॉर्म कैसे भरें स्टेप बाय स्टेप इसमें बताया गया है। साथ ही साथ यहाँ पे आप जो है नीचे बढ़िएगा तो यहाँ पे आप लोग को देखने को मिलेगा कि यहाँ पे जो बी एल डब्ल्यू का जो फॉर्म आया है उसमें जो है एलिजिबिलिटी का क्राइटेरिया क्या है, कौन बच्चे भर सकते हैं, फिर स्टाइपेंड वगैरह कितना मिलेगा, सारा डिटेल्स इस वाले वीडियो में मिल जाएगा, ये जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। अगर आप जो है और भी फॉर्म्स भरना आप चाहते हैं रेलवे का तो यहाँ देखिए पटियाला का जो है पटियाला लोकोमोटिव वर्कशॉप जो कि रेलवे का है, यहाँ पे भी फॉर्म निकला हुआ है। इसका भी जो है आप लोग को कैसे फॉर्म भरना है इस वीडियो के माध्यम से मालूम पड़ जाएगा और इसका नोटिफिकेशन वीडियो भी आप देख पाइएगा जो कि ये रहा वीडियो, ठीक है। सभी का आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक मिल जाएगा एंड स्क्रीन में आप लोग देखने को मिल जाएगा। अप्रेंटिसशिप मेला भी लग रहा है इक्कीस अप्रैल को, आपके हर जिला में लगने वाला है, तो इसका भी अपडेट जो है ज्यों ही आएगा नेक्स्ट अपडेट रजिस्ट्रेशन का या फिर अदर अपडेट्स तो आपको चैनल पर अपडेट करते रहेंगे। इसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। चलिए हम लोग बात कर लेते हैं अभी जो है पिछले साल का जो लास्ट ईयर का जो कट ऑफ गया था वो बी एल डब्ल्यू का कितना गया था। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके पहले चैनल पर जो नहीं होंगे चैनल को सब जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो गाइस सबसे पहले ये समझ लीजिए, ये जो कट ऑफ मैं आपको बताने जा रहा हूँ ये आपका सेकेंड डी वी जो हुआ था उसका कट ऑफ है, ठीक है। तो फर्स्ट कट ऑफ जो आया होगा, जो कि फर्स्ट डी वी का जो कट ऑफ होगा, इससे और भी ज़्यादा हायर कट ऑफ होगा, ये बात जो है आप लोग जान लीजिएगा। जैसे कि अगर जो है यहाँ पे अनरिजर्व अगर फीटर का सेकेंड डी वी में अठासी पॉइंट पाँच गया था अगर कट ऑफ, तो इसको मान के रखिए कि ये लगभग नब्बे गया होगा फर्स्ट डी वी में, ठीक है। उसके बाद भी थर्ड डी वी भी हुआ था, ठीक है, थर्ड डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन भी हुआ था, उसका कट ऑफ थोड़ा इससे कम गया होगा, पचासी के अप्रॉक्स गया होगा। बट ये जो है आपका सेकंड डी वी का मैं आपको कट ऑफ यहाँ पे बता बता रहा हूँ। तो चलिए यहाँ पे जो है एक एक करके देख लीजिए। जैसे कि अनरिजर्व की बात करेंगे फिटर का तो अठासी पॉइंट पाँच तक गया था। ई डब्ल्यू एस कैटेगरी का देखिए गया था छियासी पॉइंट एक सात, ओ बी सी कैटेगरी का जो है छियासी पॉइंट आठ तीन गया था, एस सी कैटेगरी का गया था यहाँ पे छियासी पॉइंट तीन तीन, एस टी का गया था अस्सी पॉइंट छह सात, ठीक है। अगर इधर बढ़ते हैं आप तो यहाँ देखिए जो कैटेगरी है लाइक जो फिजिकली चैलेंज पर्सन है इनका एच एच कैटेगरी वाले बच्चों का देखिए यहाँ पे अठहत्तर तक गया था और ई एक्स एम जो आपके कैटेगरी होते हैं, ठीक है, तो एक्स सर्विसमैन उनका seventy seven point three three three, तो अच्छा खासा यहाँ पे कट ऑफ है। उसी तरह से कारपेंटर की बात करेंगे तो देखिए कारपेंटर का जो है जनरल कैटेगरी में जो है seventy seven point eight three और ये सब डैश थे, मतलब यहाँ सीट खत्म हो चुका था। यहाँ पे देख लेंगे अगर पेंटर का तो देखिए अनरिजर्व का तो खाली है, बट यहाँ जो ओ बी सी है उनका sixty four point one seven, उसी तरह से यहाँ पे seventy nine point seventy nine point six seven, ठीक है। तो ये आपका O B C में seventy nine point six seven और जो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी है उनका sixty four point one seven. इसी तरह से यहाँ पे एस टी का है fifty two point three three. उस तरह से नीचे बढ़िएगा तो यहाँ पे देख लीजिए मैशिनिस्ट का है कट ऑफ, फिर उसी तरह से वेल्डर ट्रेड का है, ठीक है। तो वेल्डर ट्रेड का भी आप लोग देख पा रहे होंगे कि अनरिजर्व का एट्टी पॉइंट सिक्स सेवन है, फिर यहाँ पे ई डब्ल्यू एस का seventy four point two, seventy nine point five है आपका जो ओ बी सी कैटेगरी है, एस सी का seventy eight point eight five और एस टी का seventy three point six seven. Electrician की हम लोग बात करेंगे तो देखिए इलेक्ट्रीशियन ट्रेड वाले जो कैंडिडेट्स हैं उनका अनरिजर्व का सेकंड डी बी में भी नाइन्टी वन पॉइंट टू गया था, तो हाई कट ऑफ है, बहुत ज़्यादा कट ऑफ। और अगर मानेंगे हम लोग यदि फर्स्ट कट ऑफ का फर्स्ट डी बी जो था उसका कट ऑफ की बात करेंगे तो और भी अच्छा खासा इसमें कट ऑफ रहा होगा। तो देखिए यहाँ पे यदि मैं बात करूँ कि ई डब्ल्यू एस कैटेगरी तो एटी एट पॉइंट फोर था, ओ बी सी कैटेगरी का यहाँ एटी नाइन पॉइंट थ्री था, ठीक है। तो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी का ऑलरेडी जो है यहाँ देखिए ई डब्ल्यू एस का कैटेगरी जो है ये ओ बी सी से भी कम रहता है। एस सी कैटेगरी का बात करें तो eighty seven point three eight three है और एस टी कैटेगरी का eighty four point three three. उसी तरह से यहाँ पे जो है चैनल पर्सन जो है एच आपका कैटेगरी जो है आपका फिजिकली चैलेंज पर्सन उनका यहाँ पे eighty one point seven, seventy four point five और यहाँ पे देख लीजिए seventy five point one seven और लास्ट में एक्स सर्विसमैन का seventy nine point three three, ठीक है। ये तो रही बात आप लोगों की जो I T I trades हैं, ठीक है, उनके लिए। अब नन I T I की भी हम लोग बात कर लेते हैं यहाँ पे। तो नन I T I का भी देखते हैं यहाँ पे क्या क्या कट ऑफ गया था, मतलब टेंथ बेसिस पे। तो देखिए यहाँ पे जो नन I T I मतलब टेंथ लेवल पे जो होता है उसमें और भी ज़्यादा भयानक वाला कट ऑफ है, जहाँ की अनरिजर्व का ninety five, E W S का ninety five, O B C का नाइन्टी फाइव, एस सी का नाइन्टी फाइव, एस टी का नाइन्टी फाइव, पी एच का नाइन्टी फाइव, फिर यहाँ पे पी एच में ओ एच का नाइन्टी फाइव, एच एच का नाइन्टी फाइव, वी एच का भी जो है देखिए यहाँ पे कुछ नहीं है, और ई एक्स एम का नाइन्टी फाइव। तो गाइस इससे अंदाज़ा आप लगा सकते हैं कि जो बनारस लोकोमोटिव वर्कशॉप का जो रेलवे का अप्रेंटिस का जो कट ऑफ है कितना हाई लेवल का जाता है, बहुत भयानक वाला कट ऑफ जाता है। हालांकि इससे आपको जो है इसका ये मतलब नहीं कि आप फॉर्म ही अप्लाई नहीं कीजिए, आप लोग को फॉर्म भरना है, ठीक है। और मेरिट जितनी भी बातें हैं सभी आपको नोटिफिकेशन वाला जो वीडियो मैं बनाया हूँ उसमें आप लोग को मिल जाएगा। फॉर्म कैसे अप्लाई करेंगे उसका भी स्पेशल से वीडियो है, आप लोग चेकआउट कर लीजिएगा, ठीक है। क्या क्या उसमें मांगा है सब कुछ उसमें बता दिए हैं और सारा का डिस्क्रिप्शन में आप लोग को लिंक मिल जाएगा। और इसमें जैसे ही डी वी वगैरह आता है या मेरिट बनता है या फिर जो है ज्वाइनिंग मेरिट लिस्ट आता है, सभी चीज़ें आप लोग को टाइम टू टाइम जब भी आएगा सारा अपडेट करते रहेंगे। तो इसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों तक वीडियो को शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं आपसे अगली जानकारी, तब तक वीडियो में बने रहिएगा। आपको बहुत बहुत धन्यवाद।